Hello friends, welcome to my YouTube channel Industrial Solutions with Prashant. हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। Friends, आज की जो वीडियो होने वाली है, जो वीडियो आपको बेसब्री से इंतजार था वो वीडियो आज आ चुकी है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज मैं बताने वाला हूं आपको traffic light PLC programme, कैसे हम डिजाइन करते हैं ट्रैफिक लाइट का पीएलसी प्रोग्राम, या फिर हम कहें ट्रैफिक लाइट का लैडर लॉजिक को हम किस तरह से ड्रॉ करते हैं। फ्रेंड, ये वीडियो है जिसके लिए मेरे पास बहुत ज़्यादा वीडियोस पे कमेंट्स आ रहे थे कि सर एक्सप्लेन कीजिए ट्रैफिक लाइट की प्रोग्रामिंग कैसे करते हैं, इसका लैडर लॉजिक कैसे बनाते हैं। यहाँ तक कि मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे भी मेरे पास मैसेज आ रहे थे। तो आज मैं आ चुका हूँ इस वीडियो के साथ और पूरा डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूंगा फ्रेंड्स कैसे हम इसको डिजाइन करते हैं। और ये मैं गारंटी दे रहा हूँ फ्रेंड, इस वीडियो को समझने के बाद कैसा भी प्रोग्राम हो ना, आप उसको ईजिली आप सॉल्व कर पाएंगे, उसको ईजिली आप डिजाइन कर पाएंगे उसका लैडर लॉजिक प्रोग्रामिंग। थोड़ी वीडियो लेंथी हो सकती है, लेकिन फ्रेंड पूरा एंड तक देखना, बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं इसकी प्रोग्रामिंग, because ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पीएलसी प्रोग्रामिंग समझने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं सबसे पहले आपको थोड़ा सा क्वेश्चन बताता हूं, कंडीशंस बताता हूं। वो आप वैसे जानते ही हैं, फिर भी एक बार मैं बता देता हूं। ट्रैफिक लाइट जिसमें तीन लाइट्स होती हैं, रेड, ऑरेंज, ग्रीन। तो क्या होता है फ्रेंड, जैसी आपकी रेड लाइट आएगी तो आप स्टॉप हो जाते हैं, ऑरेंज आती है आप रेडी हो जाते हैं, और ग्रीन आती है आप गो हो जाते हैं, निकल जाते हैं। तो कंडीशंस दी हुई है। रेड लाइट, सबसे पहले रेड लाइट आपकी जलेगी जिसमें आपको पैंतालीस सेकंड्स का टाइम है। इसके खत्म होते ही पाँच सेकंड के लिए आपकी ऑरेंज लाइट जलेगी और इसके खत्म होने के बाद आपकी तीस सेकंड के लिए ग्रीन लाइट जलेगी। जैसी ग्रीन लाइट स्टार्ट होगी और तीस सेकंड के बाद खत्म होने के बाद ये प्रोसेस रिपीट हो जाएगा, फिर से रेड, ऑरेंज, ग्रीन, और इस तरह से प्रोसेस चलता रहेगा। स्टार्ट हमारी रेड से, ऑरेंज, ग्रीन, फिर रेड, ऑरेंज, ग्रीन। ये हमारी कंडीशंस हो गई। अब इसी को हम ड्रॉ करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक हमने इनपुट लिया, जैसे कि हर वीडियो में हम प्रोग्राम में लेते हैं, और इस इनपुट से मैंने एक मेमोरी बिट को ऑन करा दिया। मेमोरी बिट जिसे हम बोलते हैं बाइनरी बिट्स, और साथ में मैं इनकी एड्रेसिंग भी करता चलता हूं। B three zero is to zero से इसकी एड्रेसिंग हो गई, input zero is to zero. ये कौन सी बिट है dear friends? Memory bit, memory bit. अब इसकी होल्डिंग कैसे करेंगे हम? होल्डिंग करने के लिए हम लैचिंग करते हैं उसी के जो हमने आउटपुट यूज किया है, हमने इसकी होल्डिंग कर दी और इसको भी हमने जो एड्रेस दे दिया B three is to zero से जीरो। तो अभी हमने क्या किया है, एक इनपुट लिया, उस इनपुट से मैंने एक मेमोरी बिट को ऑन कराया। उस मेमोरी बिट से हम क्या करेंगे, एक Timer को ऑन कराएंगे। तो मैंने एक मेमोरी बिट ली और यहां पे हमने एक Timer लिया, इस Timer को हमने ऑन कराया। Timer की भी मैं एड्रेसिंग कर देता हूं उसमें, timer T four is to zero से इसकी एड्रेसिंग है। टाइम सेकंड में रहेगा, प्रीसेट वैल्यू गिवन है क्वेश्चन में फोर्टी फाइव सेकेंड्स, और एक्यूमुलेटर ये काउंट करेगा। किससे ऑन कराया मैंने इस Timer को? मेमोरी बिट से, B three zero is to zero से। अब एक समझने की चीज आएगी, एक बार दोबारा बता रहा हूं, वैसे मैंने बहुत वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है और हर वीडियो में आपको बताता हूं। लेक्चर नंबर अठारह जिसको मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड किया हुआ है, उसको जरूर देख लीजिए अगर आपको Timer की प्रोग्रामिंग इफेक्टिव तरीके से समझनी है। क्योंकि फ्रेंड उस वीडियो में मैंने बताया हुआ है टाइप्स ऑफ Timer Bits, कितनी बिट्स होती हैं Timer की। तीन बिट्स होती हैं, एक डन बिट होती है, एक टी टी बिट होती है, एक इनेबल बिट होती है। इनको कैसे यूज करते हैं डिटेल में मिल जाएगा उस वीडियो में। थोड़ा सा मैं दोबारा बता देता हूँ। अभी हमने क्या किया है, मेमोरी बिट से जैसे ये ऑन होगी ये एन ओ से एन सी हो जाएगा और Timer ऑन हो जाएगा। अब हमें क्या चाहिए, पैंतालीस सेकंड के लिए रेड लाइट को ऑन कराना है, मतलब Timer स्टार्ट होते ही हमारी रेड लाइट ऑन हो जाए। उसके लिए क्या करूंगा मैं, इस Timer का टी टी बिट यूज करूंगा। Timer की मैं टी टी बिट यूज करूंगा और उस टी टी बिट से रेड लाइट को मैं ऑन करा दूंगा। इसका हम कोई आउटपुट मान लेते हैं रेड लाइट का, आउटपुट ओ जीरो से जीरो। ये हो गया आपकी Timer की टी टी बिट। क्योंकि टी टी बिट में क्या होता है, जैसे ही आपका Timer स्टार्ट होता है ये ऑन हो जाती है और पैंतालीस सेकंड्स के लिए ऑन रहेगी, उसके बाद ये अपना आप ऑफ हो जाएगी। और इसका मैं एड्रेसिंग भी कर देता हूं साथ में, सॉरी कमेंट, रेड लाइट। तो हमारी रेड लाइट ऑन हो गई। अब जैसी पैंतालीस सेकंड्स होंगी ये रेड लाइट अपने आप ऑफ हो जाएगी और हमारी ऑरेंज लाइट ऑन होनी चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, डन बिट, डन बिट कब काम आती है, जैसी आपका Timer की प्रीसेट वैल्यू कंप्लीट हो जाती है उसके बाद डन बिट ऑन होती है। तो मैं एक बार डन बिट लूंगा इस बार उसी Timer की, और उससे एक और Timer को ऑन करा दूंगा। उस डन बिट से मैंने एक और Timer को ऑन करा दिया। एड्रेसिंग इसकी वही रहेगी, T four is to one, preset रहेगा इसकी फाइव सेकेंड्स एंड एक्यूमुलेटर आपका रहेगा, ये काउंट करेगा। इसको ऑन किससे कराया मैंने, इस Timer की डन बिट से। डन बिट एक बार दोबारा देख लीजिए इसको, जैसे ही स्टार्ट होगा Timer पे सप्लाई जाएगी और ये वाली आपकी एन सी बन जाती है T T bit, red light on हो जाएगी। पैंतालीस सेकंड के बाद ये ऑटोमेटिकली एन ओ कन्वर्ट हो जाएगी और डन बिट ऑन हो जाएगी, तो उससे हमारा Timer चालू हो जाएगा। अब जैसे हमने ऊपर किया है वैसे हम नीचे कर देंगे इस वाले Timer से। इस Timer की मैं टी टी बिट ले लूंगा और उस टी टी बिट से क्या करूंगा, टी फोर की Timer की टी टी बिट से ऑरेंज लाइट को ऑन करा दूंगा।
ये मैंने लिया और यहाँ पे मैंने ऑरेंज लाइट को ऑन करा दिया। एड्रेसिंग हो गई इसकी टी फोर वन की टी टी बिट, जिसको हम टाइमिंग बिट के नाम से जानते हैं, और ये ऑन हो गया हमारा ऑरेंज लाइट। ऑरेंज लाइट कितने सेकंड के लिए? पाँच सेकंड के लिए ऑन रहेगी। इसका एड्रेस मान लीजिए आउटपुट ओ जीरो से वन। चलिए अब हमारी पावर लाइन दोबारा से ड्रॉ कर लेते हैं। बिल्कुल बेसिक से चलेंगे, स्लो प्रोसेस से, ताकि कोई भी प्रॉब्लम ना हो आपको। हमारी ऑरेंज लाइट ऑन हो गई। फिर हम क्या करेंगे, ग्रीन लाइट चलानी है, तो इस टी फोर वाले Timer की जो T four is to one है, इसकी डन बिट लूंगा मैं। उसकी डन बिट से क्या कर दूंगा, एक और Timer को ऑन करा दूंगा। ये मैंने डन बिट ली टी फोर वाले Timer की, T four is to one वाले Timer की, उससे मैंने एक और Timer को ऑन करा दिया और इसका मैंने एड्रेसिंग दे दी है T four is to one की डन बिट। इससे मैंने Timer को ऑन कराया हुआ है। ये आपका Timer है T four is to two, preset value इसकी गिवन Question है थर्टी सेकेंड्स, एक्यूमुलेटर हमारा काउंट करेगा। अब जैसे हम अभी तक करते आए हैं, इस Timer की टी टी बिट, जैसी Timer पे सप्लाई जाएगी टी टी बिट ऑन हो जाती है, उससे मैं हम ग्रीन लाइट ऑन कर देंगे, सिंपल। ये लिया Timer की टी टी बिट और उससे मैंने ग्रीन लाइट को ऑन कर दिया। एड्रेसिंग करते हैं T four is to two की टी टी बिट, ये आपकी ग्रीन लाइट, इसका एड्रेस हो गया आपका कोई भी आउटपुट ओ जीरो से टू, और इसका कमेंट हो गया ग्रीन लाइट। ये प्रोसेस अभी तक कंप्लीट हो चुका है। आगे जाने से पहले मैं एक बार आपको फिर से इसको एक्सप्लेन करता हूँ, क्योंकि आगे की जो लाइन होने वाली है सबसे ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल लाइन अब आएगी इतनी स्टेप्स के बाद, जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है। उससे पहले एक बार दोबारा इसको समझिए। अभी मैंने क्या किया, हमने एक इनपुट को प्रेस किया, उससे मैंने एक बाइनरी बिट जिसे हम मेमोरी बिट बोलते हैं उसे ऑन किया, वो मेमोरी बिट यहाँ आ गई। अभी आपको समझ में आएगा मेमोरी बिट का यूज़ क्यों कर रहे हैं। उस मेमोरी बिट से हमने Timer को ऑन कराया। हर Timer के पास कितनी बिट्स होती हैं फ्रेंड्स? वो तीन बिट्स होती हैं। जो ई एन बिट होती है वो होल्ड के लिए होती है Timer को, इसे भूल जाइए। एक टी टी बिट होती है, एक डी एन बिट होती है। टी टी बिट जैसी Timer पे सप्लाई आती है ये ऑन हो जाती है, हाई हो जाएगी। डन बिट Timer का जब भी जो टाइम दिया हुआ है ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हाई होती है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, अभी जो क्वेश्चन में है इनिशियली लाइट को ऑन करा ऑन कराना है पैंतालीस सेकंड के लिए, तो मैं क्या यूज़ करूंगा, टी टी बिट। तो मैंने इस Timer की टी टी बिट का यूज़ किया, टी फोर जीरो से टी टी, रेड लाइट को ऑन करा दिया।
इसी Timer की मैंने डन बिट का यूज़ किया, एक दूसरा Timer को ऑन करा दिया। तो जैसे ही पैंतालीस सेकंड कंप्लीट होंगी रेड लाइट तो ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगी। साथ ही उसी के साथ हो रहा है साथ ये Timer पे सप्लाई जाएगी। इस Timer पे सप्लाई जाते ही दोबारा से इसकी टी टी बिट मैंने यूज़ कर ली, ऑरेंज लाइट ऑन हो जाएगी। मतलब रेड हमारी लाइट ऑफ हुई, ऑरेंज ऑन हो गई। इसी प्रोसेस में जैसे ही हमारी ऑरेंज ऑफ होगी ग्रीन ऑन हो जाएगी। लेकिन अभी स्टेप यहीं रुक जाएगी। हमें क्या करना है, ग्रीन के बाद रेड को ऑन कराना है और ये कंटिन्यूस प्रोसेस चलता रहे। तो अब समझना इसके लिए क्या करने वाला हूं मैं, इस वाले Timer की डन बिट यूज़ करूंगा मैं। देखिए मैंने डन बिट का यूज़ किया टी फोर वाले Timer को, T four is to two वाले Timer की, और उससे ये हो गया T four is to two done bit. थोड़ा देखते रहना फ्रेंड, समझना इसको। और इससे मैंने रीसेट कर दिया कौन से Timer को, जो आपका ये वाला Timer था T four is to zero वाला, T four is to zero को मैंने रीसेट कर दिया। तो जैसे ही मैं इसको रीसेट करूंगा, रीसेट करने के साथ ही जो ये वाला Timer है ये रीसेट हो जाएगा। जैसे ही ये रीसेट होगा फ्रेंड, क्या होगा, ये टीटी बिट तो काम करने के बाद अपने आप एनओ में कन्वर्ट हो गई। जैसे ये रीसेट हुआ, इसकी जो डन बिट है ये हाई हो चुकी थी, वो दोबारा से लो पे आ जाएगी। मतलब ये जो एनसी बन गया था वो एनओ बन जाएगा। और जैसे ये एनओ बनेगा ये वाला Timer भी रीसेट हो जाएगा। जैसे ये वाला Timer रीसेट होगा, ये वाली जो डन बिट है T four is to one की, इसकी ये एनओ जो एनसी बन चुका है उस एनसी से दोबारा से एनओ कन्वर्ट हो जाएगा, लो पे आ जाएगा, ये वाला Timer भी रीसेट हो जाएगा। तो एक Timer को रीसेट करने से हमारे ये दोनों Timer भी अपने आप रीसेट हो जाएंगे। यही कॉन्सेप्चुअल बिट थी, है तो सिंपल सी। रीसेट का कॉन्सेप्ट मैं पहले कई प्रोग्राम में बता चुका हूँ, लेकिन थोड़ा लेंदी प्रोग्राम है इसलिए आप कंफ्यूज ना हो, इसलिए मैंने आपको डिटेल में समझाया दोबारा से रीसेट का कॉन्सेप्ट। कई सारे यूट्यूब से वीडियो आप देखोगे जिसमें कुछ अलग ही कॉन्सेप्ट समझा दिया है रीसेट करने के लिए, सब बकवास हैं, सिंपलेस्ट सा कॉन्सेप्ट यूज करना है। इस वाले Timer को आप बस रीसेट कर दीजिए, जैसे ये रीसेट होगा उसी के साथ ही एक साथ हो रहे हैं सारे काम साइमल्टेनियसली। ये आपका जीरो हो जाएगा, ये वाली डन बिट जीरो हो जाएगी और ये दोनों Timer भी रीसेट हो जाएंगे। और जैसे ही आप इसको रीसेट करोगे, अब हमने क्या यूज किया आपका मेमोरी बिट। मेमोरी बिट पे तो पहले से ही सप्लाई है, जब ये ऑन है तो ये भी ऑन होगी। इसके रीसेट होते ही फिर से यहाँ से सप्लाई पहुंच जाएगी इस पर, क्योंकि ये तो एनसी बना हुआ है। जैसे ही इस पर सप्लाई पहुंचेगी रेड लाइट फिर से ऑन हो जाएगी। मतलब जैसे ही हमारी ग्रीन ऑफ हुई रेड लाइट ऑन हो गई और प्रोसेस हमारा कंटिन्यू चलता रहेगा। रेड के बाद ऑरेंज, ऑरेंज के बाद ग्रीन, इस तरह से हमारा काम करता है Timer. अब एक इनपुट और आप यूज कर लीजिए, ये रख लिया मैंने इनपुट जीरो से वन, ये एन सी है। ये पूरे प्रोसेस को ऑफ करने के लिए, अगर बाई चांस कोई मेंटेनेंस वगैरह करना है हमें अपनी ट्रैफिक लाइट का, तो हमने उसके लिए यूज़ किया है। जैसे ही आप इसको प्रेस कर दोगे मेमोरी से सप्लाई हट जाएगी, और मेमोरी से जैसी सप्लाई हटेगी यहाँ से इस मेमोरी बिट से भी सप्लाई हट जाएगी और आपका पूरा प्रोसेस ऑफ हो जाएगा। थोड़ा लेंदी वीडियो है फ्रेंड्स, एक बार दोबारा ट्राई कीजिए खुद से। कोई भी डाउट आता है कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, मैं आपके डाउट दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। और एक और चीज़ बता रहा हूँ फ्रेंड, ये तो अभी पहला प्रोग्राम है Timer का, एक सिंपल सा लॉजिक लिया हुआ है। इसके बाद मैं और भी एडवांस लेवल प्रोग्रामिंग बताऊंगा ट्रैफिक लाइट की। सिंपल सी बात कहूँ, जो चौराहे पे आपके ट्रैफिक लाइट होती है ना, मैं वो वाली प्रोग्रामिंग भी आगे बताऊंगा आपको। जब तक पहले आप इसको पूरा ब्रीफली समझ लीजिए और ध्यान रखिए लेक्चर नंबर एटीन उसको जरूर देखिए, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपकी बिट्स हैं उसको समझने के लिए। इसके बाद कंप्लीट आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। जैसे आप ये बिट्स वाला कॉन्सेप्ट और ये कर लोगे प्रोग्राम, सारी प्रोग्राम आपकी क्लियर हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो फ्रेंड लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.